नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का इंडिया न्यूज अर्याड़ा पर मैं हूँ राजीव रगुनंदन वक्त बड़ी बहस का है मुख्यमंत्री पत्से इस्तीफा देने के बाद आम आदमी पार्टी की पीएसी की बैठक होई बैठक के बाद आम आदमी पार्टी ने फिर दोहराया कि ब्रस्टा चार से लड़ाई उनकी पहली प्राथ बिखता है पार्टी ने कॉंग्रेस और बीजेपी पर फिर से कई गंभीर आरोप लगा है और कहा कि पहली बार किसी मुख्यमंत्री ने मुद्दो के आधार पर इस्तीफा दिया है आमादमी पार्टी के नेता कह रहा है कि कॉंग्रेस और बीजेपी दिल्ली में एक साथ नजर आ रही है ऐसे में दोनों को मिलकर सरकार बना लेनी चाहिए उधर आमादमी पार्टी ने लोगसबा चुनाओ की तयारी भी शुरू कर दिये 23 फरवरी को हर्याडा में आमादमी पार्टी की रैली होगी इसके लावा 15-25 फरवरी तक पूरे देश में आमादमी पार्टी जाडू चलाओ यात्रा निकाल रही है तो आज की बड़ी बहस में इस बदले सियासी घटना करम को लेकर हम कई सवाल उठाएंगे पहला सवाल यही होगा कि क्या अर्विन केजिवाल ने मुख्यमंत्री पत से इस्तिफा देकर मस्टर स्टोक लगाया है और आमादमी पार्टी की अगली रड़नीती क्या होगी हर्याडा के नजरिये से भी आमादमी पार्टी के मिशन लोकसवा पर हम चर्चा करेंगे आज की बड़ी बहस में एक बड़ा सवाल ये भी रहेगा कि क्या योगेंद्री यादव अहिरवाल की राजनीती में हीरो बन पाएंगे और इससे पहले कि हम आपका परचे अपने पैनल से करवाएं हमेशा की तरह एक नजर डालिए उन सवालों पर जो आज बड़ी बहस में हम उठा रहे हैं सवाल नंबर एक केजिवाल का इस्तीफा क्या मास्टर स्ट्रोक है केजिवाल ने दिल्ली के बुक्यमंत्री पत से इस्तीफा देकर क्या मास्टर स्ट्रोक चला है और इसी इस्तीफे के बल पर या इससे उपजी सहनुबूती या इससे जिस तरह की उनकी छवी बनेगी उसी दम पर लोगसभा का चुनाव ड़ा जाएगा सवाल नमबर दो जो इंडिया दियूज हर्याणा उठा रहा है क्या मादनी पार्टी की अगली रणनीती अब क्या होगी रेलियों का शेडूल तो बना है जाडू यात्रा की तैयारी तो की गई है लेकिन इसके अलावा और क्या कुछ उनके तरकश में अभी बाकी है पार्टी का लोकसभा मिशन किस पार्टी को जादे नुकसान पहुचाएगा क्या ये कॉंग्रेस पार्टी की मदद करेगा या फिर जो हाल दिल्ली में बीजेपी का हुआ कहीं केंद्र की सियासत में आम आग्मी पार्टी वही हाल बीजेपी का फिर से न कर दे और आकरी सवाल सवाल नमबर पाथ क्या योगंद्र यादव अहिरवाल के हीरो बन पाएंगे कल एक बड़ी खबर आई दोपहर में जो शायद मुख्यमंत्री के स्तिफे की वज़े से थोड़ी सी दब गई वो ये कि योगंद्र यादव का नाम पहली सूची में है आपनी पाथी ने एलान कर दिया कि योगंद्र यादव गुरगाओ लोकसवा क्षित्र से चुड़ाओ लड़ेंगे और अब तस्वित पूरी तरह से साफ दिखाई दे रही है अगर योगंद्र यादव गुरगाओ लोकसवा सीट में आते हैं तो अहिरवाल के हीरो बन पाएंगे या नहीं बन पाएंगे तो सवाल लंबर एक के जिवाल का इस्तिफाक क्या मस्टर स्टोक है सवाल लंबर दो आम आपनी पाटी की अगली रणनीती क्या होगी सवाल लंबर तीन क्या आपके लिए यानि आम आपनी पार्टी के लिए हर्याड़ा की जबीन माकूल थाबित होगी सवाल नमबर चार आपका लोकसवावेशन किस पार्टी को जादे नुकसान पहुचाएगा और सवाल नमबर पाँच क्या एहरवाल के हीरो बन पाएंगे योगेंद्रियादव झाल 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 और जल्दी से हम आपका परिचे अपने पैनल से करा दे हमारे साथ आज इस बड़ी भहस में हिस्सा लेने के लिए एसी चौधरी साथ है एसी चौधरी साथ पूर्व मंत्री है और कॉंग्रेस पार्टी के वरिस्ट नेताओं में शुमार है चौधरी साथ बहुत स्वागत इंडिया डियूज हरियाना पर बड़ी भहस में हमारे साथ परमजीत सिंग जी है परमजीत सिंग जी आमादभी पार्टी के नेता है और हरियाना में बड़ी जिम्बेदारी संगठन के तौर पर निभा रहे हैं हमारे साथ संदीब जोशी जी हैं आप प्रदेश सचिव हैं भारती जनता पाटी के अबारे सभी मेवानों का बहुत स्वागत हमने पहले सवाल उठाया है कि क्या अर्विंद के जीवाल ने इस्तिफा देकर मास्टर स्टोक खिल दिया है और इसी मास्टर स्टोक के दम पर वो लोग सभाज चुनावों की सियासत करेंगे परमजीत सिंग जी क्या यही मास्टर स्टोक था आप लोगों के पास कि पहले सरकार बनाएं वो फैसले लें जो सरकार लेना चाहती है इन 49-50 दिनों में और उसके बाद इस्तीफा दे दें तेकिये मास्टर स्टोक था या नहीं ये तो मैं नहीं कह सकता लेकिन अर्विन केजरीवाल ने जनता की द्वारा की गई राजनिती है जब हमने कांग्रेस और बीजेपी के पास गए थे हमने 18 मुद्धे लिखे दिये थे कि इन 18 मुद्धों पर हमें समर्थन जो भी है समर्थन दीजी और हम काम करेंगे जब उन लोगों जब हमने ये देखा कि 18 मुद्धों पर हमें समर्थन ही नहीं दे रहे है तो अर्विन केजरीवाल ने एक त्याग दिया है और ये दर्शाय है देश के सामने पर हजार बार जनता के जुड़े मुद्धों पर हम ऐसी कुर्शियां कुर्बान करते हैं अर्विन केजरीवाल ने कल एक उधारन दिया है लेकिन परमजी सिंग जब आप सरकार बना रहे थे तब आपने रफरेंडम करवाया जनता से एक जनादेश लिया आपने स्तीफा देने के लिए तो कोई रफरेंडम नहीं कर पा है आपने शायद कल देखा नहीं है सभी कार्यकरताओं को कनाट प्लेस वाले दफ्तर में बुलाया गया था कनाट प्लेस दफ्तर में सभी साथियों से राय की गई थी उसके बाद ये निरने हुआ है आप ये नहीं कह सकते कि लोगों से नहीं पूछा है अपने अपनाई अपनाई थी आपने कई नुकर सभाय की थी आपने एक फॉर्म भरवाया था उसमें राय जाओन जाए थी देखिए वो बात अलग है जब हमने आज हुआ क्या है कल विधान सभा पर आप नजर डार के देखिए जब मुकेश अमबानी ने मुकेश अमबानी के पैसे ने कांग्रेस और भारते जन्ता पार्टी को इखठा कर दिया जब SIT के मुद्दे को लेकर अर्विन केश रिवाल ने किया SIT को लेकर सीला दिक्षित के खिलाब भी प्रहार किये हैं और एक तीसरा जो मुद्दा है इन बातों को लेकर जब हम अपने साथियों के पास गए और जो हमारे मैनिफेस्टों में हैं जब हम उसको पूरा नहीं क कर पाए तो अर्विन केश रिवाल ने त्याग की भावना दिखा कर अपने मुख्य मंत्री की कुर्सी को लेकिन परमजेर जी कॉंग्रेस और बीजेपी एक सुर में आप पर निशाना साथ रहे हैं तो यहीं का मुद्दारी से भागे हैं आपने कोई त्याग नहीं किया है आपकी तरकश में एक ही तीर था और इस तीर को आप समय पर चलाना चाहते थे कल वो समय आ गया आप दिने की जनता के सामने डिलिवर करने में नाकाम रहे और इस वज़े से आपने सिफ़ादे से आप जिन्दा रखना चाहते हैं मुकेश अमबानी के पैसे से कांगरेस और भारतीय जनता पार्टि कितनी एग जुट हो सकती हैं ये कल जनता ने देखा है जनता ने ये देखा किस तरह से एक व्यक्ती को जनता से जुड़े मुद्धे को पेश करने वाले व्यक्ति को एक शिकार किया गया है ये जनता ने तो आदे से ज़्यादा मंत्री जेल में चले जाएंगे, आदे से ज़्यादा विधायक जेल में चले जाएंगे, इसलिए ये मुकेश उम्बानी पर जब F.I.R. दर्ज हुई, तो मुकेश उम्बानी ने एक ड्रामा रचा, कांग्रेस और भारते जनता पार्टी को एक हो चुकी है, और हम भी गिरफ्तार हो सकते हैं, इसलिए ये ड्रामा रचा गया है. देख रहे हैं, क्या वाकई यही मास्टर स्टोक था, क्या वाकई अर्विन केशिवाल के तरकश में यही एक तीर था, जो उन्होंने चला दिया? आप बिलकुल सही सोच रहे हैं, कारण सिर्फ इतना है, कि मैं तो इसे कहूँगा कि इन्होंने मिस्फाइर किया है, मिस्फाइर इस तरह, कि यह बात तो बच्चे-बच्चे की जबान पे थी, कि जिनके पास कुल सतर में से अठाइस वोट हैं, और वो भी एक कम हो गया, सताइस रह गया, उनको कोई भी औचित्य नहीं था सरकार बनाने का, लेकिन उनके जो आदर्श लोगों के सामने रखे, उनका सही तस्वीर लोगों के सामने आ जाए, इसलिए उन्हें एक मौका दिया गया, और उस नाते से, आप पार्टी ने, ज इतनी सोच उनकी अपनी है, मुझे लगता है कि कोई ऐसा दमाग है, जो कम से कम उनको इस तरीके से गाइड कर रहा है, कि आगे आने वाले, जो दो मीने के बाद या तीन मीने के बाद पार्लीमेंट के चुनाव है, वो इनका निशाना बना हुआ है, उसको हासल करने के लेकिन वो ये भूल गए हैं, कि जब उन्होंने ये अस्तीफा देने की बात कही, तो उसके उपर मुदा क्या लिया, मुदा ये लिया, कि हम जन्लोग पाल बिल लाना चाहते हैं और ये लाने नहीं देते, मैं ये पूछता हूँ उन से, कि जब वो हास में बैठे थे, तो ह हाउस की गरिमा बनाए रखना, हाउस के कानून काईदे के मताबिक चलना, हर विधायक के लिए लाजमी है, और उसी कानून के तहट, अब ये हाउस में फस्स रीडिंग आएगी, हाउस में पहले बिल इंट्रोडूस होता, इंट्रोड़क्शन के बाद, उसके बाद, क्ला तब कह दिया, और ये नहीं भूलना चाहिए उनको, कि ये फुल फ्लेजिट स्टेट नहीं है, ये सयूटी है, यूनियन टेरिटरी है, जिसमें उन्हें इस तरीके की प्रिविलिजिस दी गई है, कि वो अपनी सरकार चलाएं, लेकिन फिनन्शल मामलों में, उन्हें सब से पहले लेटिनन्ट गौर्णनर को पेपर भेजने चाहिए थे, और उसके बाद गौर्णमेंट की अप्रूवल आने के बाद, ये पूरी तरह करते, मैं जिसे एक सवाल पूछता हूँ, कि कौन सी गोली चल रही थी, कि वो जो बात, कल कल में ही है, वो करना चाहते थे, अग पार्टिया, बाकी जो विपक्ष की है, वो उसके उपर अपनी राय देती, ठीके चौदरी साब, आपके पास रविवार तक का सबे था, चार दिन का सत्रा आप लोगों ने बुलाया था, और जादे मंथन हो सकता था, और डिसकुशन हो सकता था, देखिए मैं ये बताना चाता हूँ अपने साथी से कि सप्तंबर 2002 में जब शीला दिक्षित ने दिल्ली की मुख्य मंतरी थी और सेंटर में अटल भिहारी वाजबाई की सरकार थी, बारते जनता पार्टी की सरकार थी, तब शीला दिक्षित ने दो दिन काम बंद रखा था और ये मांग की थी कि क नूर बनाना है, लोका युक्त बनाना है, लोकपाल बनाना है, तो हम अपनी विधान सभा में बनाएंगे, ये असविधानिक हो गया है, 1984 के दंगे हुए थे, वो सविधानिक थे, आपकी ये बात सही हो सकती है, लेकिन जो सवाल एसी चौधरी साब उठा रहे है, कि कल इतनी जल्दबाजी में क्यों थे, बाकी जो बचे दो दिन थे, उनका भी इस्तेमाल आप कर सकते थे, आपकी सरकार कोई सरवदली बैठक बुला सकती थी, उसमें विचार विमर्श हो सकता था, कल ऐसा लगा कि आम आदनी पार्टी बहुत जल्दबाजी में थी, जो करना चाहती थी, वो कल करना चाहती थी, जल्दबाजी में हैं, हम काम करने के लिए जल्दबाजी में हैं, लोगों के काम जनता से जुड़े मुद्दों को पूरा करने की जल्दबाजी में हैं, मैनिफेस्टों को पूरा करने की जल्दबाजी में हैं, हाँ हमने जल्दबाजी क अगर किसी को होने जा रहा है तो तमाम जानकार ये मान रहे हैं कि बीजेपी को होने जा रहा है इन्होंने जिम्मेदारियों से भागने के लिए ये काम किया और इस्तीफा दिया और एक तरह से आते मत्या की, इन्होंने जो अपनी स्क्रिप्ट लिखता है, उसको अपर ड्रामेटिक इन्होंने वो किया, और बड़ा चिदा से ड्रामा रचके, इन्होंने इस्तीफा दिया, ये किसी भी आलत में दिल्ली की जनता को बस्ता चार मुक्त नहीं करना चारे थे जबकि जो सविधान की उससे हिसाप से तो चलना ही पड़ागा, इन्होंने सविधान की साफ से ने चलके, आपना ही, कि मैं सब पिल्कु ठीक हूँ, उसकी इसाफ से चले। करता हूं नहीं के लिए विदान समय बासिन के लड़ेंगे उसके बार ये लड़ेंगे उसके पार ये चाही होगा इसको उपर हमने छोड़के जना है पहले जाए जब मुकेश उम्भानी पर अफाईयर दर जो इए जिए चिसी तरह किसीदे पर अपको बारा बजी यहार आपके पास पर बागर के पहले हैं आरेस दया साब आप क्या सोच रहे हैं वाकई कल जो कुछ दिल्ली की विधाद सवा में हुआ वो वेल स्क्रिप्टिड था, के वल एक ड्रामा आत्माद्मी पार्टी ने किया, आम आद्मी पार्टी और उनके नेता इस ताक में थे, कि किसी तरह से इस तरह का एक टेम्पो क्रियेट किया जाए और उसके बाद सरकार की शहादत दे दी जाए। इसमें जो इनकी जो गौनिग बोडी हैं, उसमें सभी खास है, आम को इनी है। अब दो जो कल यह आयाँ प्रचा तंतर है, फरचा तंतर में पार्टिया अनेक हो पार्टिय आएगंगी 708 से पार्टिया चुनाव आयोग के तयत अभी विन स्टेर है ठीकर डीकर, एक और 708 में आज़ी कोई सॉलाजों पार्टिया था है लेकिन पब्लिक को जो जिस तरीके से केजरिवाल जी ने स्टैप लिया वो ऐसा वैधानिक था क्योंकि पहली बात दिल्ली यूनियन टेरेक्ट्री है मैं चोदरी साब की बात्षे से बहुत है और जिब भी अगर ऐसे ही सभी जगया राजकता आजएक तो सुविधान की पालना कौन करेगा सुविधान में क्योंकि ये पूरा राज़ा है ये यूनियन टेरेक्ट्री है कर और भी यूनियन टेरेक्ट्री से कर वह भी अपने तरीके से वह ने तो भाट का सुविधान गौन होकर रहे जाए कुणकि इंडियन नेस्षण ललोकल आमदमी की पारटी है सबशी बड़े आमदमी आतनी देग्लाव और जिणों ने हमीश आमा आत्मी की बात करी चहे हमान पैसिन कर जामाफी की बात हो ठाहे जर्चा बच्चा के लिए खुराग देने की पार्त हो। ये को करते हैं। ये को पुरा करें। क्योंकि आमाद्मी पार्टी का जो मूल करेक्टर था आंदोलन करने का लगता है कि एक बार फिर से ही लोग उसी रास्ते पर हैं। और तेइस फरवरी को जो ये रैली कर रहे हैं वो भी पहली रैली हर्याडा में ही हो रही है। क्या सियासी जमीन हर्याडा माकूल रहे गए आमाद्मी पार्टी के लिए चौदरी साब। देखिए पहली बात उनको ये समझ लेनी चाहिए ये बात सही है कि कुरॉप्शन एक बहुत बड़ा मुदा देश में और उसमें हर पार्टी अपने अपने तरीके से उसे कंट्रोल करने की कोशिश करेंगी। जिसका भी शासन होगा वो कभी भी कुछ शासन नहीं लाएगा स्वशासन लाने की कोशिश करेगा। ठीक है। मैं आम माद्मी पार्टी से एक बात पूछता हूँ कि जब ये कुरॉप्शन की बात करते हैं तो इनके पास कौन सी जोतिश आगी थी? इनके पास भी कांग्रस का जो आर्टी आई था राइट टू इन्फरमेशन उस एक्ट के मताबिक ही वो अधिकारों का प्रेयोग करके इने कुछ जानकारिया मिली हैं। लेकिन मैं एक बात बहुत पश्च कर दूँ कि गरीबों की भावनाओं का बढ़ता करके उनके दुख को अपने समक्ष इशू बढ़ा करके और उनकी कमजोरी का नाजायस फैदा उठाने का काम आमादभी पार्टी ना करे अगर ऐसा हुआ तो हर्याना में उनको पूरी त जरुडा जी पूरी तरह प्रयास रत हैं हमें हमारे कामों में उन्टा रुकावट डाल करके उनका नुक्सान करेंगे अगर अपने तौर पर देखा जाए तो ये इनका बस चले तो ये सारी सीमाएं लांकर पार्लिमेंट के अंदर ही अपनी सीटे पकड़ के बैठ जाएं तो कि इनको देश के सविधान के प्रती कहीं भी आस्था इनकी नज़र नहीं आती चोद्री साब आपने ये तो माना कि ब्रस्टाचार मुद्दा है राजरीतिक दल अपने अपने इस तर पर उस मुद्दे से निपट रहे हैं उन्होंने अपना मैकनिजम बनाया है लेकिन जिस मुद्दे को लेकर आम आदमी पार्टी आगे बढ़ रही है जिस प्रस्टेश में ये मुद्दा कितना बड़ा है और क्या ये बड़ा चुनावी मुद्दा कम से कम लोकसवा चुनावों में बन पाएगा ऐसा मुम्किन नहीं है क्योंकि हमारे हाँ जनलोक पाल बिल आलरडी लागू है और उसके साथ साथ हमारे पास चार स्थर पर गॉर्मेंट लेवल पर भी कई किसम की कमेटियां बनी हुई है जो कुरॉप्शन को कर्टॉल करने की बात करती है मैं एक बात बड़ी चिंता मुझे हो रही है कि जिस तरीके से ओर नाइट अस्तीफा दे कर और अगर ये कहते हैं कि हमारे पास चार दिन का सेशन था अगर कोई इनको कानूनी तोर पर पाबंदी तो नहीं थी चार दिन के बाद दो दिन और भी बढ़ाया जा सकता था जो इनके अपने पर वियू में था लेकिन मुझे ये बात कहते हुए बिलकल संकोश नहीं हो रहा कि ये एक ऐसा खेल खेल रहे हैं जिसमें एक सिवल वार की तरफ देश को लिजा रहे हैं ठीक हो कैसे है आज ये कहते हैं बिजली का बिल हम जे सबसेडाइस कर रहे हैं भी तो स जो लाइन कट गई, DCO हो गया, डिसकनेक्शन हाडर हुए, इन्होंने आप लाइन जोटी शुरू कर दी, अब अगर इनके राज में बिजली पानी के बकायाजात या बाकी टेक्सिस की वसूली पे कोई भी एगर एक्शन होगा, तो लोग ओपन ली उसको फालो करेंगे, जो एक खलत मसाल केजरिवाल जी ने रखी है, और जब नहीं होगा, तो देश में एक बहुत बड़ी एनार की गरफ ये ले जाएंगे, जो सवाल हम उठा रहे हैं, हरियारा की जबीन आम आदनी पार्टी के लिए लोग सुबा के चुड़ाओं में कितनी माकूल साबित होगी, क्योंकि आम आदनी पार्टी का जो मूल करेक्टर था, जिसको सत्ता में पहुँचाया था, जिस करेक्टर ने, वही दुबारे भी धारण कर लिया है आम आदनी पार्टी ने, वही आंदोलन की बात दुबारे हो रही है, वही रैलियों की बात दुबारे हो रही है, हर्यार यादव जी ने रिवाडी में जंसभा की वहां की एस्पेटेशन थी इनके 20,000 लोग आएंगे आये 2000 भी नहीं दस परसेंट बैदार नहीं बढ़ा उसके कारण और कई ऐसे वह रहें इनके आगर इनके इंटरनल बात बता हैं हम कि जो इनके डेली पाज लाग का जो इनका जो तो ये समझेंगे कितना पैसा इनके फंड में आ रहा है नहीं आ रहा है तो कैसे मैनेज करेंगे आ रहा है तो जवाब देई कहा होगी बगएरा बगएरा लेकिन अब जो नई सियासी पिक्चर है जिसमें अब टार्गेट पर हरियाणा है हरियाणा की लोकसभा की सियासत है वहाँ इनकी जमीन को आप कैसे देख रहे है फोकस सवाल ये है ये वहाँ काम्याब होंगे या नहीं ये अर्याणा में हल्चल मचा पाएंगे या नहीं मचा पाएंगे अरेडा में यांचल क्या कुछ भी नहीं कर पाएंगे, हाँ यह मैं मानता हूँ बश्टाचार अहम उद्दा नी रहा है उद्दा है अरेडा में है, नहीं हो सब नहीं है इनके भी आतंगे है, इनके बाते जिंता बाड़ी भी हमीशा करती रहे हैं और आपको बता दूँ के जो यह लोगपाल करना चाहरे खंडों जी ने बहुत साल पहले यह महाँ पे उत्रा खंड में ला दिया था उसकी अन्ना जी नहीं प्रसंसा की थी और यह दिखाना चाहते हैं कि हामी बश्टा जाने खिलाफ है गलब कर रहे हैं इसी भी उसको बदल ठीके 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 पहले तो चोदरी साब की बात का जबाब तो चोदरी साब ने बात कई है लोगपाल कि लोखायोत की हार्याना में था और भूपेंदर सेंग लोगपेंदर स्थी NAV को कि आदी से ज्यादा की सीड़ीज दिब दाचुकी है और लोगईट महादे ने उन पर रामकिशन फोज और आपके मुख्यमंतरी महाद है उन्होंने एक कमेर्टी गठीट की है और उसको बचाने का काम करें हैं क्योंकि CLU जिस सम्बंध में वो CD है उसमें वो CD तो मुख्यमंतरी जी की और इसारा होता है क्योंकि राम किसन फॉजी जी जो है वो इसको कारिया छेतरी नहीं है क्यों कराएं तो उसकी बात का फायदा उठाया के जुटी में वह पड़े लिखिए है और वह मुक्य के मुताबिक उन्हों ने यह मुद्दा उठाया लेकिन वह भावनाओं पर नहीं खरे उत्रे और अगर भावनाओं पर चौदरी देविलाल की तरह उत्रे बहावनाओं पर को वह खरेग उतरते और उनों वह आगे चलते और इनके पास क्या मुद्दा है के दरिवाल जी के पास राइट टू रिकॉल का चौदरी देविलाल जी ने करा है तो दू चीजा आप सब्जे ब्रस्टाचार के बुद्दे पर इन्हों ने दिल्ली में सरकार बनाई आप य लिए ने दिल्ली में ब्रस्ताचार माइने रखता है ने इनके हाथ में तो जो इसी नहीं सवान पूच रहे है कि हर्याना में इनका क्या होगा इन्से बड़ी आम आदमी पार्टी चोदरी देविलाल के आदर सो पर चलने वाली इंडियन नेसनल लोगतल है और चोदरी दे दिल्लाल जी बहुत बड़ी आदे दिल्लाल जी का समय के लिए प्रफेसर चतरपाल जी से एक रियक्शन ले रहे हैं तक तो हम आपसे सवाल ये करना चाहेंगे जो पहला सवाल अमने आज बड़ी बैस में उठाया भी है और अपने तमाम पहले से पूचा भी है कि क्या इस्तीफ़े के तौर पर आम आदनी पार्टी ने या मुक्यमंत्री अर्विंद केजीवाल ले अपना मास्टर स्ट्रोक चल दिया और इस्तीफ़ा दे दिया यही एक तरकश का तीर था जिसे इस्तेमाल कर लिया गया देखे राजीर भाई यह दुनिया यह देश देखता है कि कौन विक्ति किस किसम से राजनिती में विवार कर रहा है सामा जी जी उन में विवार कर रहा है महतर जिस परकार से केजरिवार जी ने अस्तीफ़ा दिया जनलोकपाल के मुद्धे के उपर मैं यह नहीं समझ पाया कि जनलोकपाल का मुद्धा आप बहुत विरोधा भास की प्रिस्थिती में जवरदस्ती लेके आ रहे हैं उसमें समयधानिक प्रिक्रियाओं के उपर सवालिया निशाल लगा हुआ है लेटिजन्ट गवर्नर की भूमी का को उसमें पूरी तरह से पालन नहीं किया गया है और जो विपक्ष में बैठे या जो सहयोगी कॉंग्रेस या बीजे पी थी उनके जो उसके Facebook लिए गया है उसके उपर जो हटा करके I Harp ते हैं करके चल दीए यह जो भीएवियर था यह जिस किसम से उन्होंने इसके उपर अपने आपको प्रोजेक्ट किया एक बहुत बड़ा सवाल इनके मन्शाओं के उपर लग गया कि वास्तों में ये काम करना चाहते हैं आप पारिटी के लोग या इस देश को एक ड्रामे के अंदर धकेल करके जो सवेधानिक मन्शा है जो आम लोगों की एक अच्छी निस्प पारिटी में रहे इस बाच के उपर सवाल आज उठ गया है तो मैं नहीं समझता कि आप पारिटी ने इसमें कुछ गेन किया है आम पारिटी आम पारिटी की जो क्रेडिविलिटी है वो इससे बहुत हताहत हुई है और जो लोगों की मन्शाथ ही इनके परती जो 28 सीट इनके आप कराएंगे तो 28 सीट देने वाड़े मतदाता वे निश्ट तोर से बहुत निराश हुए होंगे उन्हों ने किस किसम के लोगों के पक्ष में वोट डाला है जो मुख्यमंतरी बढ़के सड़क पे बैठ करके लिया इकाने की बात करते है जो विदान सबा का बाव जिसको आप कहते हो देना वही कटाए शहादत का नाम देने वाली जो राजनिती है यह देश शहीदों के खुम से उनके फासी के फंदों पर टांक करके बहुत किंतें देने के बाद यह देश्कित पर रही है हमारे साथ हम आगे भी आपके पास आएंगे सवालों को लेकर बड़ी बैस में छोड़े से ब्रेक के लिए आ रुख रहे है लेकिन ब्रेक के उस पार दो मैत्तुपूर सवाल जो हर्याणा की सियासत के लिए बड़े मैत्तुपूर है पहला सवाल यह कि आम आदमी पाटी हर्याणा में अगर अपना प्रभाव दबाव बढ़ाती है तो सबसे जाद है नुकसान किस राजनितिक दल को पहुचाएगी लोकसभा के परिपेक्ष में और सवाल नंबर दो जो हमने आखरी में पूछा है वो यह कि योगेंद्रियादव क्या अहिरवाल के हीरो बन पाएगे क्योंकि हरियाना की सियासत में सबसे बड़े चेहरे पर ज कर दो